क्लास सेवन का सात पार्ट तक हो गया था। हम लोग आठवां पार्ट आज पढ़ेंगे, प्रियतम। तो ये कहानी आप लोग समझ चुके होंगे, इसको अच्छा से पढ़ लेंगे तो समझ जाएँगे। मेन विषय है इसके बारे में जो क्वेश्चन आंसर कराना, वो थोड़ा ग्रामर होता है ना, हिंदी ग्रामर तो वो थोड़ा सा बताना होता है। फिर भी हम इसको शुरू से चलते हैं, जो थोड़ा नहीं समझ पाते हैं वो भी समझ जाएँगे। तो आठ पार्ट में है, इस कविता में विष्णु और नारद से संबंधित एक पौराणिक प्रसंग लिया गया है। इसमें कर्तव्य पालन करने वाले व्यक्ति को ही प्रभु का सबसे प्रिय माना गया है। एक दिन विष्णु जी के पास गए नारद जी, पूछा, मृत्यु लोक में कौन है प्रभु पुण्यलोक भक्त तुम्हारा प्रधान? बता तो एक ये कि नारद जी गए विष्णु जी के पास जाकर पूछते हैं कि हे विष्णु जी, मृत्यु लोक यानी पृथ्वी पर कौन ऐसा पुरुष है, पुण्य लोक है, श्लोक है, जो आपका मतलब मेन यानी प्रधान यानी मेन जो है आपका कौन ज़्यादा नाम लेता है, आपका भक्त कौन है? विष्णु ने कहा, एक सज्जन किसान है। बोला कि विष्णु जी ने बोला कि एक एक किसान है, प्राणों से प्रियतम, वो प्राणों से प्रियतम यानी प्राणों से भी प्यारा है मेरे लिए, उसकी परीक्षा लूँगा। तो ये नारद जी बोले, मैं उसकी परीक्षा लूँगा। हंसे विष्णु सुनकर यह कहा कि ले सकते हो। और विष्णु जी बोले कि हाँ, उसका परीक्षा आप ले सकते हो। नारद जी चल दिए, पहुँचे भक्त के यहाँ, भक्त के यहाँ पहुँचे नारद जी। देखा हल जोतकर आया, वो दोपहर को दरवाजे पहुंचकर राम जी का नाम लिया। जो हल चला रहा था किसान, वो जोत कर आया और जोत कर और अपने दरवाजे पर पहुंचा तो राम जी का नाम लिया, नाम लिया। स्नान भोजन करके फिर चला गया काम पर। किसान आराम किया, भोजन स्नान किया, फिर काम पर चला गया। शाम को यह दरवाजे पर फिर नाम लिया राम का। प्रातःकाल चलते समय एक बार फिर उसने मधुर नाम स्मरण किया राम जी का, बस केवल तीन बार। नारद चकरा गए, किंतु भगवान को किसान ही यह याद आया। गए विष्णुलोक, कह रहे नारद जी कि ये दिन भर में तीन ही बार नाम लेते हैं, लेता है किसान, और हम तो दिन दिन भर बोलते हैं नारायण नारायण, तो ये भगवान को कैसे ये पता प्रिय हो गया। विष्णु लोक में गए, बोले भगवान से, देखा किसान को दिन भर में तीन बार नाम लिया है। जाकर भगवान से बोले कि भगवान, हम किसान को देखे, वो दिन भर में तीन बार नाम लिया है, और इन्होंने याद करके आए हैं कि कितना बार नाम लिया है। इसके बाद बोले विष्णु नारद जी, आवश्यक दूसरा एक काम आया है, है ना, एक आवश्यक दूसरा काम आया है, तुम्हें छोड़कर कोई और नहीं कर सकता। विष्णु जी बोल रहे हैं कि एक और दूसरा काम है मेरे मेरे पास तुम्हारे लिए, ये काम तुम्हें छोड़कर और दूसरा कोई नहीं कर सकता। साधारण विषय यह है है ना, कोई नहीं कर सकता। साधारण विषय यह है, बाद को विवाद होगा, तब तब तक यह आवश्यक कार्य पूरा कीजिए, है ना। मतलब जो ये वहाँ से देख रहे हैं उससे बाद विवाद होगा, उससे पहले पहले आप ये कार्य करके आइए, तब उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, बातचीत करेंगे। तैल पूर्ण पात्र यह लेकर प्रदक्षिणा कर आइए। तेल पूर्ण यानी तेल से भरा एक पात्र देते हैं और उसको बोलते हैं कि इसको भूमंडल के ध्यान रहे, सविशेष एक बूंद भी इससे तेल न गिर पाए। बोले कि इसे लेकर आप पूरा जो है आप भूमंडल को परिक्रमा करके आइए और ध्यान आपको ये रखना है कि एक भी बूंद तेल का नीचे नहीं गिरना चाहिए। लेकर नारद जी आज्ञा पर दृष्ट लक्ष्य एक बूंद तेल उस पात्र से गिरे नहीं। अब ये जो बोले भगवान उस आज्ञा से, इन्होंने उस पात्र को लेकर और वो चल दिए पूरा भूमंडल की परिक्रमा करने। योगी राज जल्द ही विश्व पर्यटन करके लौट बैकुंठ गए। योगी राज इसी को कहा जा रहा है, योगी राज। वो जल्द ही क्या किए, पूरा विश्व का पर्यटन करके घूम के और बैकुंठ जहाँ पर जय श्री कृष्ण जी रहते हैं बैकुंठ धाम, वहाँ पर वो स्वर्ग में चले गए। तेल एक बूंद भी उस पात्र से गिरा नहीं। उल्लास मन में भरा था। अब एक भी बूंद, एक, एक भी बूंद नीचे नहीं गिरा था, इसकी वजह से इनका मन में बहुत उल्लास था, खुशी था कि मैंने भगवान के कहे अनुसार मैं अपना कार्य कर लिया हूँ। उनको लगा कि मैं बहुत अच्छा काम किया हूँ, मैं खुश हूँ, तो मन में उल्लास भरा था। यह सोचकर तेल का रहस्य एक अवगत होगा नया। यह इनके सोच में था कि तेल का रहस्य जो होगा वो एक नया मेरे लिए कुछ आशीर्वाद के रूप में होगा, भगवान हम पर खुश अवश्य होंगे। नारद को देखकर विष्णु भगवान ने बैठाया स्नेह से। नारद को देखकर अब विष्णु भगवान बोले कि ठीक है, आइए बैठिए। कहा यह तुम्हारा ही, यह तुम्हारा यही आ गया, यह उतर तुम्हारा यही आ गया। बतलाओ पात्र लेकर जाते समय कितनी बार नाम इष्ट का लिया। अर्थात इष्ट मतलब देवता, जो आपके देवता हैं उसका ये पात्र जब आप लेकर भ्रमण कर रहे थे उस समय ये पात्र के साथ कितनी बार भगवान का नाम लिया। ऐसा होता है। इसके बाद एक बार फिर नहीं बोले नारद मुनि जी, एक बार भी नहीं। संकित हृदय से कहा नारद ने विष्णु से कि संकित हृदय से कि मतलब मैं एक बार भी नहीं लिया, उनका सारा ध्यान तो तेल पर था कि तेल का एक बूंद नीचे नहीं गिराना है, इसकी वजह से भगवान को नाम एक बार भी नहीं लिए। काम तुम्हारा ही था और ध्यान उसी से लगा रहा, नाम फिर के क्या लेता। और विष्णु ने कहा उनसे कि काम तुम्हारा ही था, ध्यान तुम्हारा ही था, लेकिन फिर क्या तुम नाम लेता, तुम्हारा तो ध्यान सब जो तेल लेकर घूम रहे उस पर है। इसलिए कहा उस नारद उस किसान का भी काम मेरा दिया हुआ है। नारद से बोलते हैं कि उस किसान का भी काम मेरा ही दिया हुआ है। इसके बाद उत्तरदायित्व कई लादे हैं एक साथ सबको निभाता और काम करता हुआ। तो बोले कि उत्तरदायी जो है किसान को बहुत लादा हुआ है, लेकिन सबका एक साथ उसका निभाता भी है और मेरा नाम भी लेता है। इसी से है प्रियतम, इसी कारण वो मेरे क्या है प्रीतम है, यानी प्रीतम यानी बहुत प्यारा है। नारद जी लज्जित हुए और कहा यह सत्य है। तो उनका जवाब उन्हीं के सवाल में भगवान विष्णु ने दे दिए और तब ये नारद जी समझ चुके हैं, अपना अपना सवाल का जवाब अपना खुद समझ चुके हैं। इसको लिखे हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी, इस पाठ को लिखे हैं, जिसका अपने सामने हम चित्रित किए। अब इसके बारे में जो क्वेश्चन आंसर है हम अगले वीडियो में करवाएंगे। ये जितना भी डिक्शनरी है इन सब का आप लोग एक शब्दकोश का बुक बना लीजिएगा, कॉपी, और उसमें सारे लिख लीजिएगा ताकि स्पीकिंग करने में आसानी होगा। जैसे शब्दार्थ एवं टिप्पणियाँ, सबसे अधिक प्रिय यानी लोविस्ट, लोविस्ट मृत्यु लोक यानी पृथ्वी संसार, यानी संसार में जो भी आया है उसका मरना निश्चित है, इसलिए ये मृत्यु लोक भी कहते हैं पृथ्वी को और संसार को। इसका इंग्लिश में होगा अर्थ। पुण्य श्लोक ये नामी, प्रसिद्ध, यशस्वी यानी फेमस। प्रधान यानी मुख्य, मेन। तेल पूर्ण यानी तेल से भरा हुआ, फील्ड विथ ऑयल। मधुर यानी मीठा, स्वीट। प्रदक्षिणा यानी परिक्रमा, फेरी यानी राउंड। स्मरण यानी याद यानी मेमोरी। भूमंडल यानी पृथ्वी लोक, अर्थ। आवश्यक यानी जरूरी, नेसेसरी। सविशेष यानी विशेष रूप से, स्पेशली। विवाद यानी बहस, डिबेट। इसके बाद विश्व पर्यटन यानी संसार का भ्रमण, पूरा दुनिया का घूमना यानी वर्ल्ड टूर। बैकुंठ यानी स्वर्ग, हवन। उल्लास यानी खुशी, हैप्पीनेस। पात्र यानी बर्तन, वेजल। दायित्व, उत्तरदायित्व यानी जिम्मेदारी, रिस्पॉन्सिबिलिटी। लज्जित यानी शर्मिंदा, एसेम्ड। इष्ट यानी उपासना के लिए मन चाह देवता, ए फेवरेट ड्यूटी। धृत लक्ष्य यानी लक्ष्य की ओर ध्यान रखकर यानी एमिंग, एम से बना है एमिंग। शंकित यानी डरा हुआ, संदेह से भरा, है ना, सस्पिशियस। अवगत होना यानी मालूम पड़ना, टू नो। तो इस तरह का टिप्पणियाँ और शब्दार्थ के बारे में आप लोग जान गए हैं और इस कहानी से भी आप लोग सीख चुके हैं कि भगवान उन्हीं को प्यारा होते हैं जो अपना कर्म करते हुए भगवान को नाम ले। ये नहीं कि सारे चीज़ छोड़कर भगवान में लग गए तो भगवान उससे उतना प्रेम नहीं करते हैं। आप अपना जो कर्म है कर्म भी कीजिए और भगवान के साथ में मौका मिले तो नाम भी लीजिए, जिससे भगवान अति प्रसन्न रहते हैं। तो इसका जो उत्तर आंसर है हम अगले वीडियो में करेंगे, नहीं तो ये वीडियो का काफ़ी लंबा हो जाएगा, जिसके कारण आप लोग ज़्यादा बोर फील करेंगे। तो ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।